Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे गणित के इंपॉर्टेंट प्रश्न। दोस्तों सभी प्रश्न परीक्षा में पूछे गए हैं। मैं इस प्रश्न की बात करूं तो ये SSC 2010 का पूछा गया प्रश्न है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, दो संख्याएं सात अनुपात ग्यारह के अनुपात में हैं, इनमें से प्रत्येक में सात जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है, इनमें से छोटी संख्या कौन सी है? देखिए यहां पर कह रहा है कि आपके पास दो संख्या हैं, सात अनुपात ग्यारह। आपको मैं अच्छे से बता चुका हूं कि अनुपात का मतलब बटा भी होता है। बटे का मतलब क्या है? अगर यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, सात अनुपात ग्यारह, तो इसको आप बटे भी, भी लिख सकते हैं। ये सात अनुपात ग्यारह है, इसको आप बटे भी लिख सकते हैं, सात बटे ग्यारह, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई? किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब देखिए यहां पर मैं क्या करूं, इसको मैं क्या मान लूं, सात एक्स मान लूं, इसको क्या मान लूं, ग्यारह एक्स मान लूं, तो एक्स से एक्स कट जाएगा, कोई मान में फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैंने इसको सात एक्स मान लिया, इसको ग्यारह एक्स मान लिया। अब क्या कह रहा है कि इनमें प्रत्येक में, प्रत्येक का मतलब इसमें भी और इसमें भी, प्रत्येक में सात जोड़ने पर, सात जोड़ना है इसमें भी और इसमें भी, दोनों में सात जोड़ना है, जोड़ने पर इनका अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है। अनुपात कितना हो जाता है, दो अनुपात तीन। अनुपात का मतलब बटा भी होता है। ठीक है, बस प्रश्न खत्म हुआ। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो आप, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, तो मतलब इक्कीस एक्स हो गया प्लस तीन सत्ते इक्कीस हो गया बराबर ग्यारह दुने का बाईस एक्स हो गया, ठीक है, और सात दुने का चौदह हो गया। इक्कीस एक्स बाईस एक्स क्या होगा दोस्तों, मैं इक्कीस एक्स को इधर लेके जाऊंगा तो बाईस एक्स में से इक्कीस एक्स घट जाएगा तो सिर्फ एक्स बचेगा। ठीक है, इस चौदह को इधर लेके जाऊंगा तो इक्कीस में से चौदह माइनस हो जाएगा, सात बचेगा, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, सात आ गई। x की वैल्यू कितनी आ गई, सात। आपसे पूछ रहा था कि छोटी संख्या कौन सी है, भाई देखिए सात अनुपात ग्यारह दो संख्या आपके पास, सात अनुपात ग्यारह, तो जो संख्या अनुपात में छोटी है वही छोटी संख्या होगी, तो सात का गुना आपका सात से कर दूंगा तो उनचास। अगर बड़ी संख्या पूछता तो सात का गुना ग्यारह से कर देता मैं, ग्यारह सत्ते सतहत्तर। बड़ी संख्या सतहत्तर है और छोटी संख्या उनचास है। आपसे छोटी संख्या पूछी है तो उनचास सही हो जाएगा। बी ऑप्शन आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। सभी को प्रश्न आसानी से क्लियर हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याएं एक अनुपात तीन के अनुपात में हैं, यदि इनका योगफल 240 है तो इनका अंतर कितना है? SSC 2010। आपके पास दो संख्या है, मैं ये पहली संख्या ले ली, मैंने ये दूसरी संख्या ले ली, ठीक है, दो संख्याएं हैं, दोनों का अनुपात दे रखा है एक अनुपात तीन दे रखा है दोनों का अनुपात, ठीक है, और इनका योगफल दे रखा है आपके पास 240।
योग कितना दे रखा है? योग दे रखा है आपके पास 240। अब हमेशा के लिए मैं बता चुका हूं कि जब आपके पास योग रहता है तो अनुपातों का भी योग करते हैं, अंतर होता है तो अनुपातों का भी अंतर, ठीक है। अब आपके पास योग है तो अनुपात के योग से डिवाइड कर दो, तो तीन और एक कितना हो जाएगा? चार। तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर देंगे, चार छह चौबीस और एक ही जीरो साठ बार में कटेगा। आपसे पूछ रहा है कि इनका अंतर कितना है, मतलब दोनों संख्याओं का अंतर, तो साठ का गुना एक से कर दो साठ हो जाएगा, साठ का गुना तीन से कर दो एक सौ अस्सी हो जाएगा। दोनों का अंतर पूछ रहा है भाई, अंतर कर दो, एक सौ अस्सी में से साठ को घटा दीजिए, एक सौ बीस बचेगा, ये आपका अंतर हो गया। पहले ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति की आय तथा व्यय ग्यारह अनुपात दस के अनुपात में है, यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपए की बचत करता है तो उसकी मासिक आय कितनी है? SSC 2010 में ये प्रश्न पूछा है, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं लिख लेता हूं आपके पास क्या चीज है, आय और व्यय। एक तो आपके पास आय है, आय का मतलब इनकम, और व्यय है, व्यय का मतलब खर्च, ठीक है, व्यय का मतलब खर्च। इन दोनों का अनुपात दे रखा है आपके पास ग्यारह अनुपात दस का, ये अनुपात है। यदि प्रतिवर्ष वह नौ हजार रुपए की बचत करता है, कितने की करता है वह प्रतिवर्ष? नौ हजार रुपए की वो बचत कर रहा है प्रतिवर्ष। प्रतिवर्ष का मतलब एक साल में, एक साल में नौ हजार रुपए की बचत करता है तो उसकी मासिक आय कितनी है? देखिए वो नौ हजार रुपए की बचत कर रहा है, कितने में कर रहा है? एक वर्ष में। एक वर्ष का मतलब दोस्तों क्या है? बारह महीने में, ठीक है। बारह महीने में वो नौ हजार रुपए बचाता है तो इसका मतलब एक महीने में कितना बचाएगा? बारह से इसमें डिवाइड दे दीजिए, ठीक है। बारह से डिवाइड देंगे, बारह पंजे साठ, बारह छिंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, छह बचेगा, साठ लगा देंगे, बारह पंजे साठ और एक ही जीरो सात सौ पचास। एक साल में वो कितने की बचत कर रहा है? सात सौ पचास रुपए की बचत कर रहा है। बात क्लियर है? एक साल में कितने की बचत कर रहा है? एक साल में बचत कर रहा है वो सात सौ पचास रुपए की। अब आपसे पूछा क्या उसने कि उसकी मासिक आय कितनी है? भाई आय का अनुपात दोस्तों कितना है? ग्यारह है। आय का अनुपात कितना है? ग्यारह है। तो क्या करेंगे, सात सौ पचास का गुना आप ग्यारह से कर देंगे, ग्यारह का गुना जीरो में करेंगे तो जीरो ही रहेगा, ग्यारह का पांच में करेंगे, ग्यारह पच्चे पचपन का पांच, कैरी का पांच रहेगा, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर में जोड़ेंगे पांच, बयासी हो जाएगा। भाई ये एक महीने का सात सौ पचास है तो आय आपकी एक महीने की कितनी हो जाएगी? एक महीने की नहीं, यहां पर तो पूरे ग्यारह अनुपात है तो ग्यारह से गुना कर रहे हैं, बयासी सौ पचास हो जाएगी। ये डी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। क्लियर होगी बात, सभी की समझ में प्रश्न अच्छे से आ गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगर आपसे खर्च का पूछ लेता तो सात सौ पचास का गुना दस से कर देंगे, ठीक है। सात सौ पचास का गुना दस से करके देख लीजिए, दस का गुना जीरो में करूंगा जीरो ही रहेगा, दस का पांच में करूंगा पचास हो जाएगा, पचास का जीरो कैरी का पांच, दस का सात में करूंगा सत्तर हो जाएगा और कैरी का पांच पिचहत्तर हो जाएगा। उसका मतलब क्या है कि उसने क्या किया, बयासी सौ पचास रुपए कमाए और खर्च कितने कर दिए, पिचहत्तर सौ रुपए उसने खर्च कर दिए। ठीक है, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। उम्मीद करूंगा ये इनका अनुपात है, रियल वैल्यू नहीं, ये अनुपातिक वैल्यू है इनकी। बात को समझ रहे हैं, ये अनुपातिक वैल्यू है। तो इसी तरीके से आप प्रश्न को हमेशा के लिए सही कहिए, कभी प्रश्न गलत नहीं आएगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सात अनुपात ग्यारह के प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ने पर अनुपात तीन अनुपात चार प्राप्त होगा। आपसे कह रहा है सात अनुपात ग्यारह, अनुपात का मतलब बटा भी होता है, तो मैं इसे सात एक्स मान लूं, ठीक है, इसे ग्यारह एक्स मान लूंगा तो क्या इसके मान में कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, आपसे कह रहा है कि प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ने पर अनुपात इतना हो जाएगा। किस संख्या को जोड़ने पर, भाई कौन सी संख्या को हम जोड़ें कि अनुपात इतना हो जाए, तो इसका मतलब इसको हम एक्स मानकर नहीं करेंगे, सात एक्स नहीं, हमारा अनुपात है सात अनुपात ग्यारह, तो मैंने क्या किया, इसको सात बट्टे ग्यारह ले लिया। कह रहा है हमसे यहां पर कि किस संख्या को जोड़ें, नहीं पता किसको जोड़ना। जब नहीं पता किसको जोड़ना है तो हम उसे के मान लेंगे कि भाई के को जोड़ना है, और प्रत्येक में जोड़ना तो प्रत्येक का मतलब दोनों में जोड़ना है। अनुपात हमारा कितना प्राप्त हो, तीन अनुपात चार प्राप्त हो, यही तो कह रहा है। क्रॉस मल्टीप्लाई करो, चार सत्ते अट्ठाईस प्लस चार का गुना के से करूंगा तो चार के, ठीक है, चार के बराबर ग्यारह का तैतीस प्लस का के का गुना तीन से करूंगा तीन के। ठीक है, प्रश्न खत्म हुआ। अट्ठाईस को इधर ले जाइए, तैतीस में से अट्ठाईस घटा दूंगा पांच, तीन के को इधर लेके आइए, चार के में से तीन जाएगा तो के बचेगा, तो के की वैल्यू कितनी आ गई पांच। और कितना जोड़ना था हमको, के ही जोड़ना था। तो हमसे पूछा था कि किस प्रत्येक पद में किस संख्या को जोड़ें, तो प्रत्येक पद में हम किस संख्या को जोड़ेंगे भाई, के को जोड़ेंगे। के का मतलब पांच आ गया तो पांच जोड़ना प्रत्येक संख्या में, तो हमारा अनुपात इतना हो जाएगा। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में तथा एलसीएम चौरासी है, तो इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी। भाई देखिए यहां पर आपके पास दो संख्या हैं, तो ये पहली संख्या हो गई, ये दूसरी संख्या हो गई, और दोनों का अनुपात कितना है, तीन अनुपात चार दोनों का अनुपात है। और आपके पास दे रखा है एलसीएम, ठीक है, एलसीएम दे रखा है कितना, चौरासी। एलसीएम आपके पास चौरासी है। जब आपके पास एलसीएम दे रखा है तो क्या करेंगे, अनुपातों का भी एलसीएम लेंगे। तो तीन और चार के एलसीएम दोस्तों कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। जब आपके पास योग होता है तो अनुपातों का योग करते हैं, अंतर होता है तो अनुपातों का अंतर, एलसीएम है तो अनुपातों का एलसीएम। तो इस एलसीएम में अनुपात के एलसीएम से डिवाइड दो तो अनुपात के एलसीएम बारह है, बारह सत्ते चौरासी, सात बार में जाएगा। पूछ क्या रहा है, इनमें से बड़ी संख्या कौन सी है, जो अनुपात में बड़ा होगा वही बड़ी संख्या, अनुपात में बड़ा चार है तो सात चौके अट्ठाईस, सात का गुना चार से कर दो, अट्ठाईस आपकी बड़ी संख्या है। मतलब सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो प्राकृत संख्याएं तीन अनुपात चार के अनुपात में है तथा इनका गुणनफल इक्कीस सौ साठ है, इनमें से छोटी संख्या क्या होगी। भाई आपके पास दो संख्या है, दो संख्या है, अनुपात कितना है इनका? तीन अनुपात चार है। क्लियर? आपके पास गुणनफल दे रखा है कितना? इक्कीस सौ साठ रुपए, ये आपका गुणनफल है। जब ये गुणनफल है तो अनुपातों का भी गुणनफल करेंगे, ठीक है। तीन चौके कितना हो जाएगा भाई? बारह। योग रहता है तो अनुपातों का योग, अंतर रहता है अनुपातों का अंतर, एलसीएम रहता है तो अनुपातों का एलसीएम, गुणनफल रहता है तो अनुपातों का भी गुना। तो इस योग गुणनफल में अनुपात के गुणनफल से डिवाइड दे दो। अनुपात का गुणनफल कितना है? बारह है, बारह से डिवाइड दे दो। इसमें कितनी बार जाएगा? बारह एक कम बारह, ठीक है, बारह एक कम बारह गया, कितना बचेगा? नौ, नौ में छह जोड़ देंगे छियानवे, ठीक है। बारह सत्ते चौरासी, बारह सत्ते चौरासी के बाद बारह अट्ठे छियानवे, आठ बार में गया और एक जीरो, एक सौ अस्सी बार में पूरा कट गया। एक सौ अस्सी बार में पूरा कट गया। तो अब आपसे क्या पूछ रहा है? अब आपसे पूछ रहा है कि इनमें से छोटी संख्या क्या होगी। भाई छोटी संख्या पूछ रहा है तो जो अनुपात में छोटा होगा वही छोटी संख्या होगी, ठीक है, होगी कि नहीं होगी? जो अनुपात में छोटा होगा वही संख्या छोटी होगी। तो एक सौ अस्सी का गुना क्या करेंगे? तीन में कर देंगे, अठारह त्रिक का चौवन होता है, चौवन और एक ये जीरो आ जाएगा, मतलब पांच सौ साठ। तो आपके प्रश्न का जो सही जवाब है वो कितना है? वो पांच सौ साठ है। दोस्तों यहां पर ऑप्शन जरूर गलत से टाइप हो गया है, गलती से ऑप्शन लिख गया है। आपका जो सही आंसर होगा वो पांच सौ चालीस होगा। बात क्लियर हो गई। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि एक हजार को ए तथा बी में तीन अनुपात दो के अनुपात में नियुक्त करें तो ए को प्राप्त होंगे, क्या प्राप्त होगा भाई? आपके पास दो व्यक्ति हैं ए और बी, दोनों का अनुपात है तीन अनुपात दो। योग कितना है? एक हजार रुपए का योग है। एक हजार रुपए को ए और बी में बांटना है, ए के हिस्से में कितना आएगा, बी के हिस्से में कितना आएगा, अपने आप पता चल जाएगा। जब योग एक हजार है तो अनुपात का भी योग कर लो, तीन और दो पांच, पांच दूने का दस और दो जीरो मतलब दो सौ बार में ये कट गया। आपसे पूछा कि ए को प्राप्त होंगे, ए का अनुपात कितना है तीन, तो दो सौ कमल पे तीन में कर दो, छह सौ रुपये प्राप्त होंगे ए को। बी का पूछता तो दो का गुना दो में कर देता, चार सौ रुपये प्राप्त होते बी को, लेकिन ए का पूछ रहा तो छह सौ प्राप्त होंगे। सी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए बी तथा सी में एक हजार पचास को इस प्रकार विभक्त किया गया है कि ए का भाग बी तथा सी के नियुक्त संयुक्त भाग का दो बट्टे पांच हो, तब ए को मिलेंगे। भाई बहुत खतरनाक वाला प्रश्न पूछ लिया ये तो, ये तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाला प्रश्न है भाई। आपको लगता है ये प्रश्न खतरनाक होगा? आपको लगता है ऐसा? मुझे तो नहीं लगता ये प्रश्न ज्यादा बड़ा खतरनाक हो जाएगा, मुझे तो नहीं लगता इतना बड़ा प्रश्न है ये। बहुत आसान प्रश्न है। मैं चाहता था इस प्रश्न को आपको होमवर्क के लिए दे दूं, लेकिन मुझे लग रहा है बहुत सारे बच्चे कर नहीं पाएंगे, तो मुझे ये प्रश्न आपको कराना है। ठीक है, मैं क्या करूंगा, इस प्रश्न को आपको कराऊंगा। आपसे कह रहा है कि ए का भाग, ए का भाग बी तथा सी के संयुक्त भाग का दो बटे पांच है। ए का भाग, का का मतलब गुना, कितना? बी और सी, बी प्लस सी के संयुक्त भाग का क्या है? दो बट्टे पांच है। कितना भाई? दो बट्टे पांच है। इतना क्लियर हुआ? दो बट्टे पांच है, इतना क्लियर हुआ। अब यहां पर समझिए, आपके पास जो योग है तीनों का वो एक हजार पचास है। आपके पास जो योग है वो कितना है? एक हजार पचास है। कितना भाई? एक हजार पचास। और आप अगर यहां पर इनका योग करेंगे दो बट्टे पांच का, तो ये अनुपात है भाई। देखिए बट्टे में जो है उसे अनुपात में भी लिख सकते हैं, जो अनुपात में है उसे बट्टे में भी लिख सकते हैं। तो दो और सात का, दो और पांच का योग करूंगा मैं सात हो जाएगा, सात से इसे डिवाइड करूं भाई सात एक कम सात, तीन बचेगा पैंतीस, सात पंजे पैंतीस और एक ही जीरो, पचास बार में गया, एक सौ पचास बार में। अब क्या होगा, एक सौ पचास का गुना यहां भी कर दो, एक सौ पचास का गुना यहां भी कर दो, ठीक है, कर देता हूं भाई मैं एक सौ पचास का गुना, एक सौ पचास का गुना दो में करूंगा तीन सौ हो जाएगा, एक सौ पचास का गुना पांच में करूंगा सात सौ पचास हो जाएगा, और दोनों का टोटल योग कितना हो गया? एक हजार, भाई एक हजार पचास हो गया। आपसे पूछ रहा था कि ए को मिलेंगे, भाई ए को क्या मिलेगा, यहां पर आपको यह बताना है ए को क्या मिलेगा। देखिए सीधा सीधा सा प्रश्न है, अब तो इस प्रश्न में कुछ बचा ही नहीं है भाई। एक सौ पचास यहां पर वैल्यू निकल के आ रही है, तो ए को क्या राशि प्राप्त होगी आप बड़ी आसानी से बता सकते हैं। ए को जो राशि प्राप्त होगी, देखिए यहां पर क्या है, ये बी और सी है दोनों मिलके, ये क्या है दोनों मिलके बी और सी, तो बी और सी का दोनों मिलके कितना आ गया सात सौ पचास आ गया, जबकि ए का अकेले का कितना हो गया तीन सौ हो गया। ए का अकेले का कितना हो गया दोस्तों तीन सौ हो गया, क्योंकि ये पहले वाला जो अनुपात है ये पहले वाली संख्या का होगा, जो नीचे वाला अनुपात है वो बाद वाली संख्या का होगा। आप अच्छे से जानते हैं इस बात को। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई तीन सौ आ गई, बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। बात क्लियर है? उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न आसानी से आ गया। लाइक, कमेंट और शेयर करते रहिए दोस्तों, शेयर का बटन नहीं रुकना चाहिए, GROUP - D को पार करना है इस बार। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।